हेलो फ्रेंड वेल्कम टू माई चैनल आज मेने क्या रही हूं वेस बिर्यानी आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक चरू की चलिए इस बगोने मैंने 5 गलास पानी लिया है मैं इंडिया गेट बासमती राइस का यूज कर रही हूं बिर्यानी बनाने के लिए ये देखे हमारा पानी बॉयल हो चुका है इसमें मैं खड़ा जीरा डाल दूँगी एक चमच तेल डाल दूँगी आधा चमच निम्बू करस इससे हमारे जो चावल के दाने वो एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं इसमें एक चमच में नमक डाल दूँगी और ये मैंने चावल दो लिया है ये चावल भी डाल दूँगे इसमें अब मैं इसे अच्छी तरह से चला दूँगी हमें चावल को बार बार नहीं चलाना है नहीं तो हमारा चावल तोट जाएगा ये दिखें हमारे चावल बनके त्यार है अब मैं चावल को च्छान लूँगी ये दिखें मैंने चावल को च्छान लिया अच्छी तरह से हमें एक कब दही ली हुई से अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी इसमें अधा चमच में हल्दी पॉडर डालूँगी अधा चमच लाल मिर्श पॉडर अधा चमच काली मिर्श पॉडर अधा चमच नमक अधा चमच जीरा पॉडर ये मैंने एवरेश्ट का साही विर्यानी मसाला लिया है इसे भी मैं दो चमच डाल के मिक्स कर दूँगी इसमें मैं आधा चमच से भी कम थूड़ा चीनी डाल दूँगी मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से अब इसमें मैं कटे वे गाजा रैट कर दूँगी इस बीन्स भी सिम्ला मिर्च भी और यालू भी इन सब को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी इसमें मैं सोया चंक्स भी डाल दूँगी इसका पानी हमें निकालना है ये पानी निकाल देते तो ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है इसलिए इसका मैं पानी निकालूँगी इसमें मैं आदा चमच जिंजर गार्लिक पेश डाल दूँगी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी इसे मैं ढख कर 15 मिनट रख दूँगी ये देखिया महा तेल गरम हो चुका इसमें मैं पनी फ्राई करूँगी ये मैंने 1500 ग्राम पनी लिया है ये देखिया महारा पनी फ्राई हो चुका है अब मैं इसे निकाल लूँगी अब इसमें मैं ये पांच प्यास लियूँ इसे भी फ्राई कर लूँगी इसे मैं अफ निकाल लूँगी ये देखिया मारा प्यास ब्राउन हो चुका है मैं काजू भी फ्राई कर लूँगी काजू भी हमारा फ्राई हो चुका इसे भी मैं निकाल लूँगी ये मैंने प्रेसर कुकर में पांच चमज घी डाला है आप घी में ये बिर्यानी बनाए तो अच्छा बनता है अब इसमें में खड़ा मसाला डाल दूने एक टेच पता है दाल चीनी है चार पांच लूँगे तो ये लाइची है जीरा है अब इसमें अची तरह से भून लूँगी इसमें में ये सबजी डाल दूंगी अब मैं इसे दोटकर ताथ के आथ मिनट पकाऊंगी और इसमें मैं कौन और मटर भी एड़ किप कर दूंगी हमें में मिन अबड़ कर दो दुोंगी है, प्रूंगी तर दूंगा आपवें अहले दूंगी है तर अखपवें थी तर बिरे पांगी है और अखवें उङ़गें भीपर मैं कहां और लांगी है अब मैं इसे फ्राज से पांच मिनट और पकाऊंगी अब हमारा सब्ची बुन के इची तरह से त्यार है अब इसमें मैं आधा किलास तरही कम पानी आग कर दूंगी अब इसमें मैं उबाल आने दूंगी कि हमारा सब्ची तरह से पक जाए इसलिए मैं एक तवा रख दूंगी कि हमारा सब्ची और बियानी चले ना इसलिए मैं एक तवा रखी हूं कुकर के निचे और मैं इसे अब पूरे लो फ्लेम पर ही पकाऊंगे बियानी को यह मैंने चावल पूरे चारो तरफ है लाना हमें चावल को इसको पर मैं यह प्राई के हुआ प्याज एट करूंगी चारो तरफ इसे ही फैला दूंगी पनी भी फैला दूंगी चारो तरफ यह काजू भी ने फैसे चावल को पहला दूंगी इसको पर मैं फिर से प्याज चारो तरफ हला दूंगी पनीर भी डाल दूंगी इह काज करूंगी झाजू, पिर सीजला जाल करूंगी झा प्याज़ी पनीर ने लीचारो तरफ लो बाला दूंगी परास हो भी प्याज़ी ये मैंने food color लिया है इसे भी मैं चारो तरफ डाल दूदी औरेंज food color लिया मैंने ये यल्लो food color लिया इसे भी चारो तरफ मैं डाल दूदी हमें विर्यानी को 20 मिने पकाना है ये देखिए हमारा विर्यानी बनके त्यार है आप मुझे लाइप, कमेंट, सेयर और सस्क्राइब करना ना वोले थैंक यू करता हुआ यूद